How to remove copyright strike on YouTube. अगर आपका गेमिंग चैनल है या, या आप youtube क्रिएटर हैं, कोई भी चैनल है और आपके चैनल पे copyright strike आती है तो आपको करना क्या है। तो इस वीडियो में आपको 101% वर्किंग ट्रिक्स बताने वाला हूं जिससे आप अपनी youtube की copyright strike को रिमूव कर सकते हो। और इस ट्रिक को जो है हर चैनल यूज़ कर सकता है, ऐसा नहीं है गेमिंग चैनल से रिलेटेड है, चाहे वो टेक्नोलॉजी से है, चाहे ब्लॉग से है, चाहे किसी भी चीज़ से रिलेटेड है। तो अगर आपके चैनल पे copyright strike आती है तो उसको आप कैसे रिमूव कर सकते हो। How this is Rex and welcome to Raxomaniac. तो शुरू करते हैं आज का video how to remove copyright strike on YouTube. तो youtube क्रिएटर्स के लिए सबसे परेशानी वाली बात होती है उसके चैनल पे copyright strike का आना। तो इस परेशानी को आप कैसे दूर करना है इसके बारे में आपको बताता हूँ, लेकिन आपको समझना चाहिए कि youtube पे copyright कैसे आती है। तो youtube पे दो तरह की copyright होती है, एक होता है copyright claim और दूसरा होता है copyright strike. और ये copyright claim और copyright strike तभी आती है जब आपने किसी का कंटेंट चोरी किया हो, किसी की साउंड या सॉन्ग चोरी किए हो, तो उससे आपके चैनल पे copyright strike और copyright claim ईजिली आ जाता है। तो पहले बात करते हैं copyright claim की, फिर उसके बाद करते हैं copyright strike की। अगर copyright claim हुआ है तो उसको आपको कैसे रिमूव करना है। तो copyright claim में अगर आपने किसी का म्यूजिक, सॉन्ग या कोई साउंड्स यूज़ की है या किसी का वीडियो क्लिप अपने वीडियोस में ऐड किया है तो वहाँ पे आपको copyright claim आती है। तो आपको उसी वक्त अपने मोबाइल ब्राउज़र से या जो भी आपके पास डेस्कटॉप है वहाँ पे youtube स्टूडियो को खोल के आपको सिंपली वहाँ पे व्यू ऑप्शन में जाना है। व्यू ऑप्शन में आपको देखने को मिलेगा अगर सॉन्ग होगा तो उसकी साउंड म्यूट या उसमें कोई और वीडियो ऐड कर सकते हो आप youtube की लाइब्रेरी। और अगर वो वीडियो क्लिप है किसी की तो आप उसको youtube स्टूडियो में ट्रिम के ऑप्शन को यूज़ करके वहाँ से वीडियो को डिलीट भी कर सकते हो। जिससे ये होगा कि अगर आपने किसी का छोटा सा वीडियो क्लिप ऐड करके डाला हुआ है तो वो क्लिप वहाँ से ट्रिम होके हट जाएगा और कुछ ही देर में वो आपकी प्रोसेसिंग को डन कर देगा और आपका कंटेंट जो है वो बिल्कुल सेफ हो जाएगा। क्योंकि youtube की पॉलिसी है, आप किसी का वीडियो नहीं डाल सकते, आप किसी की साउंड्स को यूज़ नहीं कर सकते, आपको अपना कंटेंट बनाना है जैसे भी आप बनाते हो। तो copyright claim अभी पूरे वीडियोस के अगर ऊपर हुआ है तो आपको पूरे वीडियो को रिमूव करना पड़ेगा। Copyright claim के थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हो जाती है। Copyright claim में जो भी आपने मोनेटाइज अगर आपका चैनल है, आपका जो भी रेवेन्यू है वो आपको उस copyright ऑनर को देना पड़ता है। तो वो रेवेन्यू आपको तब देना पड़ता है जब आप उसको सॉल्व नहीं करते हो। Copyright claim जो है कंटेंट के ऊपर पड़ा रहता है। तो यहाँ पे अगर आपका इंटायर वीडियो है तो उसको रिमूव कर दीजिए copyright claim के ऊपर, और अगर कोई साउंड है तो उसको म्यूट करके आप youtube की लाइब्रेरी से कोई अदर म्यूजिक भी वहाँ पे डाल सकते हो। और अगर आपने किसी के वीडियो की छोटी सी क्लिप डाल के रखी हुई है तो उसको वहाँ से आप ट्रिम के ऑप्शन को यूज करके रिमूव कर सकते हो ताकि आपके चैनल पे copyright strike ना आए। और अगर आपको कोई डायरेक्टली copyright strike दे देता है तो उसको आपको कैसे रिमूव करना है।
तो बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स हैं जिनको youtube के बारे में भी खुल के नॉलेज नहीं है, वो ऐसे ही अपने चैनल को बना रहे हैं, किसी के भी कंटेंट को डाल रहे हैं, किसी के भी सॉन्ग को डाल रहे हैं, तो वो बहुत ही गलत बात है। तो youtube में copyright का मतलब है किसी ने अपनी कॉपी को राइट किया है, यानी कि किसी के कंटेंट की आपने कॉपी की है, किसी के कंटेंट को आपने री अपलोड किया है, किसी के सॉन्ग को आपने री अपलोड किया है, तो वो आज नहीं कल आपके ऊपर copyright strike देने वाला है। तो अगर आप किसी के वीडियो क्लिप को या वीडियो को या किसी के सॉन्ग को यूज़ करते हो तो youtube आपके लिए नहीं बना है। आपको जो भी बनाना है अपना सेल्फ कंटेंट बनाना है, क्योंकि youtube आपको किसी के कंटेंट को यूज या किसी के सॉन्ग को यूज करने की अनुमति नहीं देता है। अगर आप ऐसा कर रहे हो तो आज नहीं तो कल आपके चैनल के ऊपर स्ट्राइक आ सकती है। अब आपने जो करना था वो कर लिया, आपने किसी के वीडियो भी डाल लिए, किसी के सॉन्ग भी डाल लिए, सब कुछ कर लिया, जो youtube की पॉलिसी के अगेंस्ट था वो भी कर लिया, कर लिया ना, खुश हैं अब। तो मेरे भाई आपको कभी भी किसी के वीडियो और किसी के सॉन्ग को यूज़ नहीं करना है। आपको जैसे भी आप कंटेंट बनाते हो वही बनाना है ताकि आपके चैनल पे copyright strike ना आए। अगर आ गई है तो रिमूव कैसे करना है अभी बताता हूँ। तो सबसे पहली बात आती है, अगर आपके चैनल पे अभी पहली copyright strike आई है तो आपको क्या करना है। तो अगर copyright strike आई है तो उसके लिए आप नीचे टेक डाउन एक अपील कर सकते हो उस copyright को। अगर वो copyright फेक है तो आप उसको प्रूफ करना है कि वो copyright फेक है। लेकिन youtube पे बहुत ही कम होता है कि कोई फेक copyright strike आ जाए। अगर डायरेक्टली copyright strike claim हो चुकी है, आपने किसी का कंटेंट ही डाला है और वो 100% प्रूफ है, आपके पास अपील का ऑप्शन नहीं है, तो आपको सिंपली करना क्या है, तो आपको जो है अब copyright strike हटाने का एक ही ऑप्शन बचा है, वो है copyright ऑनर। तो जिसने भी आपके चैनल पे copyright strike claim की है, copyright strike दी है, उससे आपको कांटेक्ट करना है और कांटेक्ट करके आपको बोलना है, रिक्वेस्ट करनी है कि ऐसे ऐसे copyright strike आई है तो मैं आगे से नहीं करूंगा, ऐसे कंटेंट नहीं डालूंगा, आप प्लीज़ copyright strike को हटा लो। तो आपको copyright ऑनर्स के साथ बहुत ही जेन्युइनली बात करनी है एक youtube क्रिएटर्स की तरह। अगर आप ऐसे बात करते हो या बोलते हो कि तूने मेरे चैनल पे copyright strike कैसे दी, तो भाई उसका तो यही है कि तूने चैनल का वीडियो अपलोड किया है तभी दी है। या उसको धमकाने लगोगे कि आपने copyright strike दी है, मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, तो भाई क्या कर लोगे आप? जो किया है ना उसने कर लिया है, तूने क्या करना है। तो एक जेन्युइन पर्सन की तरह आम आदमी बन के अगर आप उससे सॉरी मांग लेते हो और बोलते हो कि यार मुझसे गलती हो गई और मैंने ऐसे ही ये कंटेंट डाल दिया, मुझे अच्छा लगा, तो प्लीज़ आप इस copyright strike को हटा लो, तो वो सोचेगा और copyright strike को रिट्रैक्ट करेगा। और copyright ऑनर से आप कांटेक्ट करते हो, वो आपको कोई भी कंडीशन दे सकता है कि आप इस तरह से copyright strike को हटा सकते हो कुछ अमाउंट पे करके या कुछ ये सब करके। तो आपको सिंपली अपने चैनल को सेव करना है, क्योंकि आप एक youtube क्रिएटर हो, आपने टैलेंट के लिए youtube channel खोला है। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट करते हुए भी आपको थोड़ा सा अपना जो टैलेंट है वो दिखाना है, क्योंकि सिंपल सी बात है अपने चैनल को copyright strike और copyright claim से दूर रखना। तो आप अच्छे से बात करोगे, उसकी कंडीशंस को मानोगे, जैसे भी आपको रिट्रैक्ट करवानी है भाई अपने चैनल से copyright strike, तो वो हटा देगा। यानी कि 101% चांस है आपको copyright strike हटाने के। और यहाँ पे अगर आप फेलियर हो जाते हैं copyright ऑनर्स के साथ कांटेक्ट करने में, तो आपको जो है वेट करना पड़ेगा जो भी copyright strike का टाइम पीरियड है। लेकिन यहाँ पे मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप copyright ऑनर से कांटेक्ट कीजिए और जैसे होता है ना उस copyright strike को हटा ही लीजिए अपने चैनल से, क्योंकि copyright strike आई है तो youtube उस वीडियो को रिमूव कर देगा। आप उसको रिमूव करना चाहोगे तो वो रिमूव भी नहीं होगा और उस वीडियो को रिमूव करके copyright strike जो है वो नहीं हटती है। Copyright strike को अगर आपको हटाना है तो एक ऑप्शन है आपके पास उसकी अपील करने का, दूसरा ऑप्शन है copyright ऑनर से कांटेक्ट करके उस copyright को रिट्रैक्ट करवाने का, और तीसरा ऑप्शन है उस copyright चैनल से जो भी इफेक्ट आपके चैनल को पड़ता है उसको सहना। तो यहाँ पे बात थी अगर आपके चैनल पे पहली copyright strike आई है, दूसरी आई है, तो आपको कैसे सॉल्व करनी है। अगर आपके चैनल पे तीन copyright strike एक साथ आ जाती हैं और आपका चैनल जो है वो बिल्कुल टर्मिनेट होने की कगार पे है, तो भाई जो भी मैंने तरीके बताए ना इनको यूज कर लीजिए। आप अपील कर लीजिए, अपील से नहीं बनता copyright ऑनर से कॉन्टैक्ट कर लीजिए, रिट्रैक्ट करवा लीजिए, अपने चैनल को सेव कर लीजिए। क्योंकि youtube एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे एक दिन का काम नहीं है कि आप एक दिन में ही वीडियो डालोगे और आपका सब कुछ बन जाएगा, दो वीडियो डालोगे आपका सब कुछ बन जाएगा। यहाँ बहुत मेहनत लगती है। तो आपको अगर अपने चैनल को सेव करना है copyright strike से, तो मैं यहाँ पे बोलता हूँ आप किसी के कंटेंट या सॉन्ग ये यूज ही मत कीजिए। जो आप में टैलेंट है, जैसा आप बना सकते हो, दी बेस्ट दे सकते हो, वैसा आप बनाइए। और अगर तीन आई हैं तब तो भाई हाथ जोड़ के बोलता हूँ कि रिमूव करवा ही लीजिए copyright ऑनर से, या उसकी अपील कर लीजिए, या फिर आपको इफेक्ट आपके चैनल पे आता है या टर्मिनेट ही करवाना है तो वो करवा लीजिए। अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो ये सब काम मत कीजिए, जिससे आपके चैनल की मोनेटाइजेशन भी जाएगी, रेवेन्यू भी जाएगा और आपके चैनल के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो youtube पे अगर आए हैं तो अपने कंटेंट का ही झंडा गाड़िए, और अगर आप दूसरों के कंटेंट लेके आते हैं तो वो झंडे के साथ आपका चैनल भी ले जाएगा और आप उसको रोक भी नहीं पाओगे। तो यही है तरीके जिससे आप अपने चैनल से copyright strike को रिमूव कर सकते हो। Copyright claim को कैसे आपने ऑप्शंस को यूज करके रिमूव करना है वो भी मैंने आपको बताया, जिससे आप अपने चैनल को सेव कर सकते हो। और youtube पे आप लंबे समय के लिए आए हो, आप अपना टैलेंट यहाँ पे दिखाना चाहते हो, अपने कंटेंट्स दिखाना चाहते हो, तो सिर्फ अपने दिखाइए, दूसरों के यूज करोगे तो वो आपके लिए हार्मफुल होंगे। ये youtube पॉलिसी के खिलाफ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक का बटन जरूर दबाना और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और साथ में बेल नोटिफिकेशन टैप करके ऑल कर लेना। हाँ भाई हाँ, ऑल कर लेना। क्यों? क्योंकि इससे आपको मेरे आने वाले हर वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। मैं लाता रहता हूँ बहुत ही बेहतर youtube solution और ये मेरा गेमिंग चैनल है, यहाँ पे आपको फ्री फायर के लेटेस्ट न्यूज अपडेट और इवेंट्स के बारे में भी जानकारी मिलती रहेगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है youtube copyright को लेके या youtube copyright claim को लेके, तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, जिसका जवाब मैं आपको सिंपली रिप्लाई में दे दूंगा। अगर आपके पास कोई सजेशन है, कोई टिप है, how can I improve my content, या भाई ये वीडियो इस तरह आप डालते तो बहुत ही अच्छा बन जाता, या ये नहीं किया आपने इस वीडियो में ये चीज़ की कमी रहेगी, तो वो सजेशन और टिप आप मुझे यहाँ पे कमेंट में भी दे सकते हो। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मुझे सोशल मीडिया में Facebook और Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने सिंपली डिस्क्रिप्शन में डाल के रखा है। अब आपको सिंपली उन लिंक्स पे जाना है और वहाँ पे मेरे सोशल मीडियाज के जो पेज हैं वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है, youtube solution है, या किसी और गेमिंग चैनल में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो वहाँ पे आप मुझसे सिंपली पूछ सकते हो, वहाँ पे हम बहुत लंबी बातें भी कर सकते हैं। तो यही था इस वीडियो में जिसमें मैंने आपको बताया how to remove copyright strike on YouTube. मिलते हैं बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy hunting.